कि आज की वीडियो के आप सब लों का वहोट है आज की वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है हम में तो सबसे इंपोर्टन टॉपिक इसली है कि यूणिबर्सिटि इसमों पढ़ने का तो आप ना पढ़ाई में सकसीड कर सकेंगे ना आगे जॉब में सकसीड कर सकेंगे ना एक नॉर्मल हैपी फुश जिन्दगी जो है वह गुजार सकेंगे तो मैं इसमें पहले तो ये थोड़ा से इसमें एड्रेस करूँगा कि क्या रीजन्स हैं क्यों ये हो जाता है कि जो लोगे ब्रॉड मूफ करते हैं वो वेड गेन कर लेते हैं फिर मेरे परिसनल एक्सपीरियंस कि क्या मेरे से ऐसा हुआ ये नहीं और थर्ड नंबर पर ये बात करूँगा कि मैं आपकी इसमें कैसे हल्प कर सकता हूं ये मैं अपनी क्या सजेशन्स आप लोगे साँ चेयर कर सकता हूं तो देखें यार होता है यूँ है यूजिली के जब भी आप मूफ करते हैं इस केस में हम जर्मेनी की एक्जामपल लेते हैं तो एक बहुत बड़ा जो आना वो चेंज आता है आपके लाइफस्टाइल में पूरे एंवार्मेंट के अंदर आपकी इटिंग हैबिट्स के अ के साथ सूट करती हैं इजस्ट करती हैं उनका एक पैटरिंट बनाते बनाते फिर आपका जो स्केजूल होता है आपने हर चीज़ खुद से इंडिविज्वली मैनेज करनी होती है अपने कमरे की सफाइए खुद करनी होती है अपने अपनी पढ़ाई का ख्याल रखना होता अपनी assignments का, अपनी exams का, अपने लिए student jobs ढूंडनी होती हैं, फिर वो करनी होती हैं, फिर उसमें traveling भी कई दफा involved होती है, कई दफा फिजिकल काम भी होता है, हर को इतना लखी नहीं होता कि इसको हीवी job मिल जाए, और हीवी job भी अगर मिल जाए, तो वो भी काम ही होता है, उस अगर आप उसके लिए prepared भी हों, फिर भी वो physically feel करने से, खुझ से, उसमें एक difference होता है, आप उसमें जाते हैं, पर उससे निकलते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, और एक बिलकुल एक, फिर आप individually अकेले होते हैं, शुरू में specifically जब आप आते हैं, as a professional भी, as a student भी तो आपको बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, जो unprepared होते हैं, इन सारी चीज़ों के लिए, और वो इस सारी चीज़ों का shock जो है, या change जो है इतना बड़ा, उसको वो नहीं ले पाते, positive तरीके से, और या तो वो depression में चले जाते हैं, या वो homesickness में चले जाते हैं, जो सबसे a question मेरे चैनल पर हमेशा पूचा जाते हैं, उसके मेरे वीडियो भी एक काफी detail में बनाई, और फिर वो सारी चीज़ें उनको affect करती हैं, उनके eating patterns के पर, क्योंकि जो आपका मोटापा या obesity है, और जो mental health है, ये इनकी two way association है, इसके पर मुझे याद आगे, मैंने एक study भी जाते हैं, यादि दोनों चीज़ें जो हैं, वो एक दूसरे के साथ interlinked है, तो फिर शुरू में जब Germany आप आते हैं, तो जर्मनी में जो food है, supermarkets के अंदर, वो German currency की बात करूं, आपको convert मत कीजे, अपने रुपों में, कि वो काफी cheap है, आपको ये feel होगा, जर्मनी में भी organic food जो है, वो expensive है, लेकिन जो बहुत cheap food भी available, एवन आपको 20 सेंट की भी एक भोच है, जो छोटी bread होती है, वो भी मिल जाएगी, अगर आप पहनी माक के इस तरहें के supermarkets में जाएं, तो और बहुत सारी जो junk food है, वो easily free, free कहा हूँ, बहुत cheap price के उपर available है, तो students क्योंके उनके fast food की तरफ जादा attract हो जाते हैं, क्योंके cooking में time भी लगता है, of course, तो, और sugar intake बहुत सारा की बढ़ जाती है, फिर sugar intake बढ़ती है, तो आपको पता ही है, कि फिर उसका क्या नुक्सान होता है, और मैंने खुद अबसर्फ किया कि बहुत सारे लोग, जो सरफ 20 स में, mostly students अपने 20 स में ही आते हैं, 20 स के अंदर, within 20 स वो जो है, बहुत जादा उने वेट गें कर ली, अच्छा ये भी एक फिनामेना है, कि कई लोग opposite direction में भी जाते हैं, कि कई वो lose भी कर जाते हैं, लेकिन mostly मने देखा weight gain वाले, और मैं उनकी बात नहीं कर रहा है weight gain करने कि जो किसी medical illness के व वो भी मोटापा उनको हो जाता है, तो वो तो एक लाइदा चीज है, जो कि उनका कोई self-inflicted नहीं होता या उनका कोई control नहीं उसके पर होता, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, जो सिरफ अपने irregular eating patterns की वज़ा से या depression में चले जाने की वज़ा से, उसकी compensation वो खाने से या sugar intake से करत है, तो मेरे साथ ये हुआ था, मैं अपनी आपको बता दूँ कि मेरे साथ क्या हुआ कि जब मैं पढ़ाई कर नहीं आया यहां पे, 2012 के October में, तो मैं काफी जादा well prepared आया, और उसकी reason ये थी, उसका credit जो है, वो मुझे नहीं जाता, वो मेरे बड़े बाई को जाता है, क्यो तो वो जर्मनी भी काफी दफा आया था, अपनी research के सिलसले में, तो मेरी उससे हमेशा contact में रहते थे हम, और वो मुझे explain करता रहता था, यहां का lifestyle, student life में कैसे आपने डील करना है, पढ़ाई को, या daily life को, और वहा से transition कैसे आपने करनी है, अपनी professional life के अंदर, तो मेरे पा पारीज हैं, वो भी दो साल की बजाए, वो एक साल में, दस महीने में, in fact, खतम कर ली थी, और उसके बाद मैंने फुल टाम अपनी job स्टार्ट कर ली थी, मुझे सरफ एक बीच में एक patch आया था, वो मैं आपके साथ जरूर शेयर करना चाहता हूँ, जब मैं अपनी पढ़ वो सरफ फिजिकल जॉब्स अवैलिबल थी, उसमें मैंने मुझे स्टूरेंट जॉब्स की थी, कोई पैकिंग की, किसी कोई वेर हाउस में, किसी फैक्टरी में, बहुत सारे स्टूरेंट्स यह करते हैं, कभी इसके बहुत डिटेल वीडियो भी बना था, कि वो एक्जाट एक महीना मेरा बड़ा अनहेल्दी था इस लहाज से, और मैंने उसमें गेन नहीं किया, मैंने उसमें जो मेरा यूजूल होता है, जो मेरा आईडियल बीमाई है, उसमें मैंने लूस किया, और यह शुकर ही है, क्योंकि मुझे गेन पसंद नहीं है, लूस अगर हो जब वो म जब मैं अपनी आफिस रूटीन में तो मैं हमेशा से रनिंग करता हूँ, या वॉक करता हूँ, या कोई नहीं कोई स्पोर्ट करता हूँ, तो यह बहुत ज़ूरी है, क्योंकि अब मैं उससे पहले कि मैं आपको अपनी सिजेशिन्स दूँ यह बताने के लिए इसलिए कि आप लोग अगर mentally stable नहीं होंगे, physically healthy नहीं होंगे, तो आप अपनी पढ़ाई भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आप आगे जॉब भी नहीं कर पाएंगे, आप enjoy भी नहीं कर सकेंगे यहां पर, जो आप life enjoy करने के लिए आ रहे हैं, या high quality के life के लिए आप basically जोई मनी आ र independent बंज है, financial independence आपके पास आज है, तो उस चीज के लिए mental health आपकी और physical health ही बहुत जरूरी है, देकिए इसमें मैं आपकी help कैसे कर सकता हूं, मैं सरफ यह suggestions शेयर कर सकता हूं कि अगर आप Germany आने से पहले या abroad कहीं भी move कर रहे हैं, जो कि आपकी involvement से हमारी South Asia की involvement से बहुत different है तो आप उससे पहले अपने आपको prepare करना शुरू कर दें, जैसे महीना दो महीना पहले आप खुद से cooking करना शुरू कर दें, अपने घर में, ठीक है, आप अपने कमरे की सफाई खुद करना शुरू कर दें, आप groceries में हमेशा देखता हूं, YouTube पे लोग एक की complete कर रहे होते है कि आप यहां में अपनी groceries खुद उठाने पड़ती हैं, क्या यार कुछ भी नहीं होता, groceries आप अपनी खुद करना शुरू कर दें, यहां पर आपको वो करना होगा, उसके बाद आप अपना, हर वो काम जो आपको लगता है कि उस पर आप किसी पर dependent है, किसी office में जाके, वहा करवाएगी, एक feeling देगी, कि आप जो है, वो घर से बहुत दूर नहीं है, बहुत मुखलिफ environment में नहीं है, क्योंकि लैंग्विज जब आपको समझ आएगी, तो आपको लगएगा कि यार यह इतना फर्क नहीं है, हाँ, चीजे मुखलिफ हैं, लेकि मुझे सब समझ आ रह दी हैं, उसकी साथ, उनकी job descriptions देखके, कि उसमें क्या required है, वो चीजे में पढ़के, तो overall, अपने आपको mentally, physically, दोनों हिसाब से, अगर आप पूरी तरह prepare करें, language के साथ, और तब आप अगर आएं, move करें, तो मैं आपको बताओं कि आपको यह transition, जो है, यह feel भी नहीं होगी कोई, यह आप इसको enjoy करेंगे, यह मैंने उस वीडियो में भी कहा थे, कि please stop saying, student life is tough in Germany, वो इसलिए, कि वो tough नहीं है, अगर आप well prepared हों तो, तब आप एक एक चीज़ को, जो study का time है, जो job का time है, जो internship का, even student jobs का time है, आप उसको मज़े लेके करेंगे, और आप enjoy करेंगे इसक करेंगे, तो, यह advice, suggestions मैं आप लोगों के से share कर सकता हूँ, और अगर आप लोगों के कोई इस topic से related कोई और questions हैं, तो आप ज़रूर comments में लिखें, हम उनके उपर जो है, वो बात करेंगे, क्योंकि यह topic बहुत ही ज़ादा important है, मैं खुद यह इस पर दोबारा emphasize करता हूँ, क्योंकि जो obesity का topic है, और depression का topic है, इसके पर मैं और वीडियो भी करूँगा, क्योंकि यह 20s में यह 30s में, एक तो एज के साथ जो आपके weight gain होता है, वो तो एक है, वो तो natural है, उसको तो एक level पर आप जाके avoid भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैंने 20s के अंदर लोग देखे हैं, और यह सारा जो है, वो mental instability की वज़ा से यह linked होती है, क्योंकि उनके eating patterns जब खराब हो जाते हैं, तो आप लोगों के कोई questions हैं सवाले से, तो आप ज़रूर लिखें, उसके अलावा जो मेरी commentary की videos हैं, उसके उपर आप लोगों ने काफी अच्छा response दिया, एक second, जब भी मैं अगर वीडियो शूट करते हूं, तो यह ambulance की sound आ जाती है, 911 की है, तो जो commentary की videos मैं कर रहा हूं, वो काफी सारी मैंने आगे plan की ही हैं, जो सही important topics से उनके उपर बात करेंगे, हम बहुत सारे videos आगे आने वाली हैं, और इस से related अगर और questions हैं आपके हवाले से, यह suggestions तो वो comments में ज़रूर लिखें, और अगर यह video आप लोगों का पसंद आई है informative लगी है, तो इसको एक thumbs up जरूर दीजेगा, और एंड में यही कहूँगा, कि यह video देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया,